कि नमस्कार दोस्तों ओस्य नेटवर्क में आपका स्वागत है मैं हूँ अमकार चोधरी भाव तोर से कर जुड़ रहे हैं मुंबई से और भाव जुड़ रहे हैं तो अब से ठीक पांचवे दिन वहां वोटिंग होनी है सबकी निगाहे महराष्ट पर टिकी हुई हैं उपर से तो सब बात कर रहे हैं मुंबई में बैठे हुए लोग भी कर रहे हैं यहां दिल्ली में बैठे हुए लोग भी कर रहे हैं और भारत के बाहर भी बैठे हुए लोग बात कर रहे हैं कि महाराष्ट में क्या होने जा रहा है लेकिन भाव तो वहीं बैठे हैं उसके हिर्दे अस्थल में बैठे हुए हैं और केवल मंबई में ही नहीं बैठ करके बात कर रहे हैं अभी कई जिलों का दोरा करके आए हैं और एक्च्वल में जो रिमॉट एरिया कहा जात करना है वहां क्या हो रहा है किस तरी की सोच चल रही है किस तरी की तायारी चल रही है और जो नیशनल लेवल के लीडर्स अपनी बात रख रहे हैं मत्धातों के सामने उसका नीचे तक असर कितना हो रहा है और फिर वो वोटिंग में परिवर्तित कैसे होगा या नहीं होगा इस पर आज चर्चा करेंगे कुछ एहम दूसरे मुद्दे भी हैं जिनको हम टच करने की कोशिश करेंगे तो पहले भाव उसके साथ जुड़ लेते हैं और उसके बाद फिर चर्चा को आगे बढ़ की दिल्चस्पी की वजह क्यों बन गया है सब जानते हैं कि लोक सभचनाव में थोड़ा बीजेपी को जटका जरूर लगा था लेकिन नरेंद्र मोधी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं उसके बाद जो पहली परीक्षा थी उसमें भी भारतिय जनता पारिटी पास हुई है कॉंग्रेस पेल हुई है आप जम्मू कश्मीर देख लो वहां तो कॉंग्रेस को केवल 6 सीटे मिली है भारतिय जनता पारिटी को 29 मिल गई है हर्याना में कॉंग्रेस पारिटी हार गई है भारतिय जनता पारिटी की तीसरी बार सरकार बन गई है जहार खंड को ले पी और उसके घडबंदन को जटका लगा साथ, तो आप वहां बैठे हैं, आप दोरा करके भी आए हैं, कई जिलों में गए हैं आप, तो महराष्ट एक तो इतना महत्वपूर्ण क्यों हो गया है, और सब ये जानना क्यों चाहते हैं, कि जो एक भारतिय जिन्ता पार्टी का क कर्वा चल रहा है, वो महराष्ट में भी जारी रहेगा, या उस पर कहीं कोई शन्शे है? तो जो कारवा निकला है वो तो चलता रहेगा है इसका कारण यह है कि चुनाव बीजेपी के हाथ में भी नहीं रहा है ना कि यहां महायूती के हाथ में रहा है ना कि यह बीजेपी के जो इंडी है उसके हाथ में जहरखंड में रहा है चुनाव जैसे हमारे एक फैशन है महाराष्ञ्ट के लोगों ने अपने हाथ में लिया है। उनको परवा नहीं है कि बीजेपी वाले रफिंध वाले क्या प्रचार करते हैं, मिजेपी या महायूदि के काो नेथा, क्या योजना ला रहे हैं, क्या मुझे उपस्थिक कर रहे हैं, उससे लोगों को मतल tat नहीं है घले पट चलीं करा और मैं जुबों कर siamo जाल मेरा प्रोग्राम होता है वहां तो उन लोगों से बात करता हूं जोरा। लेकिन जहाजार रुपता रुचाय पीने के लिए कई रास्ते पर ट्रैफिक है वहाँ तो मैं लोगों से बात करता हूं लोगों से जब मैं बात कर रहा था तो एक समझ में आई कि जो कुछ मैं देख रहा था सुन रहा था उसकी खबर तक हमने किसी मीडिया में नहीं देखिए ना इ pepp oh निइस प्रिंट मीडिया ना कोई इलेक्ट्रनिक मीडिया में उसकी खबर तक नहीं है वसको जो उत्तरपदेश के मुख्यमंटी बुल्डोजर भाबा अजित्यनाथ जिनको बुल्डोजर भाबा बोला जाता है उनकी बात जो है वो गाव गाव तक खेड़ू तक पहुज गई है जो कम से कम सब्दों में होता है तो बटोगे तो कटोगे यह बात जो है वो गाव तक फैल गई है और इसकी ना किसी मिडिया में आ रही है ना उनको कुछ पता है कि क्या हो रहा है गाव में क्या हो रहा है दिखाय क्या जाता है कि मुझी जी की वहां सबा हो गई यहां अमित चाह की मिटिंग हो गई इतनी बड़ी भारी भीड थी इतने बड़े टेंट लगाये थे पंडाल डाले थे वो कैमेरा लगा कर पूरा का प 500-700 लोग इकठा बैट कर जो कुछ कर रहे है उसका किसी को भी पता नहीं है किसी को भी पता नहीं मुझे तक नहीं न मैं मान लेता हूँ कि आखिर मेरे कॉंटेक्ट जो है वह बत्रकार है या कोई राजगिय कारे करता है लेकिन वो वोटर नहीं होते हैं वो अपना ओपीनियन देते हैं उनको क्या लगता है उनका क्या कलन है उस पर बात करते हैं ना कि जनमानस में क्या चल रहा है और जनमानस में जो उतर पुथल हो रही है वह आपको नीचे की स्तर पर जाक कर देखना पड़ता है जो मैंने देख लिया है सुन लिया है समझ लिया है कि अब हमारे या महारष्ट में एक बात होती है कि दिवाली वगरा हो गई तो डिवाली से लेकर बारिश आने तक हर गाव में अपने गाव का जो ग्राम दैवत होता है उसकी पुजा होती है वहां कुछ पुजा अर्चना होती है होम हवन होता है वहाँ छोटा सा गाव का मेला होता है जत्रा होती है तो वहाँ भजन पूजन किर्टन प्रवचन होता है और वो उसी गाव के लिए लिमिटेट होता है आसपास की बस्तिया गाव से लोग आगे तो गाव में समझो एक पाच चारसो पाचसु से लेकर हजार त तैडिशन है हमारे या कि करतन प्रवचन जी जी किर्टन करने वाले जो किर्टनकार है प्रवचनकार है वह जिन जंग से बटोगे तो कटोगे और वप का मामला गाव गाव में घर घर तक बस्ती बस्ती तक ले गए इसकी मैंने खबर किसी भी मिडिया में नहीं देखी ना मराठी में देखिए हिंदी में सहे तो होगी नहीं अगर मराठी में नहीं होगी को कि हिंदी न्यूट चानेल हो या मिडिया हो वो भी आखिर महाराष्ट के किसी ना किसी पत्रकार को पकड़ के उसके लेता है अगर मराठी में तरफ किस स्थरत्पत क्या हो रहा है ऺेढλλά धंसे प्रचार हो रहा है और उसमें ना विजपी का झंडा है ना और सिक्सा का झंडा है ना कोई नेता है ना कार्य करता है यह सब और गनेशन जो है वह बजरंग डल हो विश्व हिंदू परिशत हो या आरेसेस के जो अलग अलग उपक्रम है आयाव है वह मिलकर यह कर रहे हैं और इसका बहुत सारे बीजेपी के नेताओं को तो ख़बर नहीं है जो बीजेपी के नेताओं से बात कर रहा था एक ना चिंद के लिए काउन काम कर रहा है और इसको मैं महत्वह इसले देता हूँ इंपोर्टन्स इसले देता हूँ कि जब आप हजारों लाखों लोगों के सामने भाशन करते हो तो उनके मन में क्या भावना पाईदा हुई उसका फिडव्यक तो आपको आता नहीं बेंको एक गाव में 200-500 लोगों के सामने गाव की महिलाय होगी बुड़े होगे जवान होगे किसान होगे मजदूर होगे वो एक जगा बैठकर 2-3 घंटा ये प्रवचन किरतन का जो इंटरेक्शन चलता है उसका प्रभाव उस मानसिक्ता पर बहुत बड़ा होता है क्योंकि ये खिरतनकार जो अबंग को लेकर एक प्रवचन निरूपन करते हैं तो उसमें आज की जिन्दगी आज की वास्तविक्ता और स्पिरिच्यालिटी और इटियास इसका सम्मिश्रन करके बात करते हैं तो उसका प्रभाव हमारे मन पर ज्यादा होता है और ये जो मैंने देखा या सुना तो मै ठकीद हो गया क्योंकि मुंबई में बैटकर मुझे पता तक नहीं था एक हफ्ते पहले तक कि इस जंग से पिछले तीन-चार महने से काम हो रहा है ये काम कौन कर रहा है कोई RSS वाला नहीं कर रहा है अब ये भाई कोई RSS का स्वयम सेवक है ये वीच्पी का कार्य करता है पदा रिकारी या अफिस बेरा रहे ऐसा नहीं बोल सकते क्योंकि वो इन सब सोशल पॉलिटिकल अर्गरिशन से अलग रहने वाले लोग है लेकिन वो जबकि उनकी जिन्नगी धर्म से निगडी थे हिंदुत्व से निगडी थे क्योंकि संत महत्मा हो किसी मंदिर हो अब द है वही तो होगा तो इसकी जिन्दगी ही हिंदु धर्म से अगर जुड़ी हुई है तो उनके लिए वप का मामला जो है वो गंभीर बनकर सामने आ गया है गंभीर बनके इसलिए सामने आ गया है कि अगर हिंदु धर्म नहीं रहेगा मंदिर नहीं रहेगा तो किर्टनकार क करेगा क्या तो इनों लोगोंने यह इतना सीरियसली मामला लोगों तक पहुचाया है जो मोदी योगी तक नहीं पहुचा सकते लेकिन मोदी योगी की जो लाइन है टैक लाइन है बटोगे तो कटोगे एक रहोगे नेक रहोगे एक रहोगे सेफ रहोगे यह मामला गाव ना कि किसी पत्रकार यह मीडिया को ख़बर है और यह सबसा बड़े को आहम इसलिए बोल रहा हूं कि जब इसके परणाम 23 नौवंबर को आएगे 20 नौवंबर को मत्दान होगी तब इसके परणाम 23 को दुपार को बारा बजे हम बोल रहें इस समय उसके परणाम निखाई दे तो जमीन के नीचे से जाने वाली वायर जो होती है इलेक्टिक की टार जो होती है वो खोद कर उसको हाथ लगाना पड़ेगा और शौक लगेगा तब आपको पता चलेगा कि अंडर करण्ट क्या होता है तो मान लो कि मैं घूम रहा था पाच छे दिन तो वो अंडर करण्ट मैंने देखा है I'm shocked मुझे असलियत में शौक लगा है ये मैंने कलपना भी नहीं की थी कि बटोगे तो कटोगे ये टैग लाइन इतकी इतनी नीचे के स्तर पर गाव गाव खेडू तक तक पहुँच गई बहुत एहम जानकारी भाव आपने दी है और जमीन पर क्या चल रहा है वो फीड़ बैक आपने दिया है और मुझे लगता है कि आपकी दी हुई इस जानकारी के बाद जो वास्तों में अपने आपको सोकोल्ड मेन स्ट्रीम का मीडिया कहता है शायद उसकी निद्रा और तं पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे क्योंकि उनका भी जो तोर तरीका है काम करने का कहीं वह लेंड करते हैं फिर वहां एक जमावड़ा होता है उसमें कुछ पॉलिटिकल पारिटियों के नेता और कारिकरता भी इकठे हो जाते हैं उन्हीं के द्वारा जुट आई है भाव अभी आपने कहा बटेंगे तो कटेंगे वाला मामला इसको लेकर के जो महायूति के गठवंदन सहयोगी हैं या जो पार्ट हैं अजित पवार का एक बयान आ गया अशोक चवहान का आ गया पंकजा मुंडे का आ गया और उसको लेकर के मीडिया जो है वो मयूर नि पूर्टिस की है इन में से तीन लोगों के दो लोगों के बयान इंडियन एक्सप्रेस के इनीशेशन पर आए हैं चलिए अजित पवार ने तो सभा में कहा लेकिन बाकी लोगों ने इंडियन एक्सप्रेस से बाचीट करते हुए कहा तो क्या हम यह मान लें कि जो आप कह र बिल्कुल बड़ी घबरादे देखिए अगर अगर बटोगे तो कटोगे इसका परिणामी नहीं हो रहा है तो उसके बारे में अशोक चमान हो या बंगजा मुंडे हो या अजित दादा हो उनके कोई बयान है तोड मरोड कर उस पर बावाल करने की जरुरत क्या है देखिए आपकी बिमारी बिल्कुल छोटी अंदेखी करनी क्यासी है तो आप दोड़ते दोड़ते ना डॉक्टर के पास जाते हो ना अस्पताल में जाते हो कोई दोस्तों घरवाला हो बोलता है रहे यार यह यह टेबलेट लेलो यह गोली लेलो शाम को तुम ठीक हो जाओगे हम कर लेते क्योंकि वह उतना सीरियस नहीं होता लेकिन अगर बीमारी सीरियस है तो हम उस दोस्तों बोलते तुरी बात अलग रखो कोई अच्छा डॉक्टर हो तो बोल दे कोई अच्छा अस्पतार हो तो बोल दे तो यह बोखला यह लोग जो है यह बवार इसलिए खड़ा कर है कि उनको आइस्ते आइस्ते जो फिडवयक आ रहा है कि गाव गाव में बटोगे तो कटोगे और वफ का मामला एक एक इंसान तक पहुच गया है और उसके परिणाम और प्रभाव दिखाई देने लगा है मैं आपको एक बात बता दू एक एक किरतनकार से मैं मिला शांग हमारी रोजी रोटी भी प्रभर्चन से आती है किरतन से आती है हमारी जिन्दगी किरतन और भजन किरतन से चलती है तो हिंदु धर्म हमारी जिन्दगी असली जिन्दगी है तो हम लोगों को पूछते कि भई वक्त का मतलब समझ रहे हो कि तुमारे गाव का मंदिर भी कल उ मारी है तो करोगे क्या और उससे आगे निकल कर उससे आगे निकल कर वो बोला कि मैं लोगों से सवाल करता हूँ क्यों अगले साल पंधर पूर की वारी करनी है या नहीं पंधर की पूर की वारी यह महारस्ट का एक बड़ा त्यावार होता है गाव गाव से निकल कर लाखो ल तेड़ सो पचास किलो मेटर चलते चलते दो-दो महने से लेकर एक-एक हपते तक चलते चलते पंधरपूर पहुच जाते हैं ना उनके भगवान की मुर्ति का दर्शन होता है लेकिन उस मंदिर का जो शिखर है वो देखकर भी वापस गये तो भी उस खुद को पावन और अगर वारी करनी है तो वारी के लिए हमें वो सतन्रता अधिकार अबाधित रखना पड़ेगा और वो अधिकार अगर वैसा ही रहे तो जो उसको गिराना चाहते महाविकास अगाडी जैसी पार्टिया जो उद्धाव ठाकरे की पार्टिया शरत पवार की पार्टिया राहूल गांडी की पार्टिया उनको हराना पड़ेगा हम पार्टी को नहीं हराना चाहते हम अपनी जो पहचान है हम हिंदू है हमारा अस्टित्व है वो बचाना है तो इनको हराना पड़ेगा क्योंकि ये हमारा हिंदूत्व हमारी पहचान जड़ से उखाड़ना चाहते तो इसलिए सोच लो अगले साल चातुरमास करना है की नहीं अगर अगले साल चातुरमास करना है अगले साल पंदरपूर की वारी करनी है अगले साल गंपती लाकर उसकी पूजा करनी है तो आज हमें वोट देकर वो अपना अधिकार अबाधित रखना जरूरी है इस धंका प तो बादा आ रही है वक बोल्ट और वक के कानून से आ रही है यह बड़े बड़े उधारने की तमिलनाडु में दिल्ली में या और कही यह इतने मंदीर है यह गवर्मेंट के अफिस है वह जमीन वक बोलता है हमारी एकल हमारे मंदीर में आ जाएंगे तो क्या मंदीर छोड़ोगे अगर मंदीर छोड़ोगे तो अगली बार किर्दन कहा होगा अगर पंडर कुप का मंदीर चला गया तो वारी के लिए जाओगे कहा यह सवाल लोगों को जाकर दिल को भिड़ते है और उसका जो इंपैक्ट है वो मेडिया में आपको मेडिया वा हो रहा है इसका प्रभाव क्या हो रहा है और यह बिल्कुल देखो आप बड़ी-बड़ी बाते करो तो चीज आलग होती है लेकिन जब आप आप तक पहुचने वाली कोई समस्या होती है तो आप सीरियस हो जाते हैं जब वोटर को लगता है कि शनीवार को मैं हनुमान के मंद में जाने वाला हमारा च्छोटा शिव मंदिर है वहीं नहीं रहेगा तो मैं जाओगा कहां क्या भरोसा कल मेरे घर पर भी दावा वक बोल देगा यह जब लोगों के दिमाग में घुसाया जाता है तो लोग किसी पार्टी के लिए वोट नहीं करते किसी पार्टी के पर गाओ गाओ में हो रही है बहुत आहम जानकारिया भाओ आपने दी हैं आज के प्रोग्राम में अगर घर में कोई सांप घुसाता है तो लोगों की कोशिश होती है कि घर वालों को पहरे तो बचा कर कि उससे दूर कर दें और दूसरी कोशिश होती है कि जो भी सांप पकड़ने वाला विशे शग है उसको कॉल किया जाए बुलाया जाए या महले में अगर कोई ऐसा है जो सांप पकड़ता रहा हो तो उसको बुला करके उसका निदान कराया जाए और हमने देखा है कई बार के सांप को डस ना ले इसलिए सीधे उसके फन से पकड़ा जाता है उसके मूँ के पास से पीछे से पकड़ा जाता है और यही काम तो योगी आदित नाथ ने कर दिया है वहाँ जा करके और हर्याना चुनाओं से पहले भी हमने देखा था कि योगी आदित नाथ ने करनाल की सभा में पहली बार इस बारे में कहा था बटोगे तो कटोगे और बंगला देश का उधारन तो वो अगस्त में भी दे चुके थे उत्तर प्रदेश में आगरा की एक सभा में तो ऐसे में जो कॉंग्रेस की बौखलाहट सामने आई है जिस तरीके से मलिक अरजुन खरगे ने योगी आदित नाथ के पहनावे पर वो तो गंजे हैं और उनको तो राजनीती में आना नहीं चाहिए भगवा धारी का राजनीती से क्या वास्ता है या तो सफेद धारन कर से उनको तो राम बदराचारीय का मैं इस्टेटमेंट सुन रहा था औरा मनेख कहा कि नहीं नहीं वो जो भगवान का रूप है यानि भगवा है उसको राजनीती में नहीं आनारे पर दो पुद्चन को लुच्लों को माभिया है क्या यह कहने की कोशिश कर रही है कॉंग्रेस और उसके बाद जो पलट वार किया है योगी ने मुझे लगता है कि मलिका अर्जुन खरगे कॉंग्रेस और उनका पूरा कुनुबा जितना भी एंबीए का है वो बहुत लंबे समय तक याद रखेगा बिल्कुल याद रखेगा देखो मुझे मैं मैं यही बात पर दो मेरे छे साथ भाशन हो गए एक जाग दो कोलेज के स्टूडन्स ने मुझे सवाल पूछा कि आपकी बात हम मान लेते हैं लेकिन क्या वक्प के लिए इतना डरना जरूर है उन्होंने मुझे पूछा क्या सच पूछो आज जो खबरे हमारे देश के बाहर से एर्योप से आ रही है फ्रांस से आ रही है बृटन से आ रही है जर्मनी से नेधर लेंड से आरे हैं जो सवाल तुम पूछ रहे हो बिल्कुल 10 साल पहले वहां के बुद्धीजीवी भी पूछ रहे थे क्यूं जो आ रहे शर और आज 10 साल के बाद वहां के सब के सब लाग उठाकर फायदे उठाकर ये बोल रहे हैं कि हमें शरीयत चाहिए जर्मनी को ब्रिटन को फ्रांस को इस्लामिक राष्ट्र बनाना है तो तुम सवाल जो पूछ रहे हो बच्चो मैंने बोला वो 10 साल पूराना यूरोप का सवाल अगर वो उस समय डर जाते अगर उस समय जर्मनी भरांस डर जाते तो आज उनको मुस्लिमों को डिपाउट करो डंगा फसाथ चल रहे हैं ये समस्या नहीं होती दस साल पहले वो सिगनल दिखाई दे रहे थे संकेदा रहे थे कुछ लोग बोल रहे थे डरो यार यह सब जूंडा रहे यह आगे चल कर बड़ा प्रावलेम बन जाएगा तो कुछ लोग बुद्धी जी भी पूछ रहे थे ये तो है तो कितने दो चार लाख लोग आने से क्या इतनी बड़ी लोक्संख्या है जर्मनी की क्या फरक पड़ेगा डरने की ज़रुरत है ये पूछ रहे थे आज देखो क्या हुआ है तब जाके वो बच्चे यहने वो बच्चे कॉलेज के भी है वो समझनी की कोशिश कर ले मैं उनको गलत नहीं ठा रहा है मैंने बोला तू सही बोल रहा है लेकिन तू समझ कि तू जो आज सवाल पूछ रहा है वो दस साल पहले जर्मनी में भी पूछा गया और जब उसका जवाब नहीं दिया गया ना समझा गया तो दस साल बात क्या हुआ है मैं तेरे लिए नहीं बोल रहा हूँ, तेरे बच्चों के लिए बोल रहा हूँ, तेरे बाप के पोतों के बारे में बोल रहा हूँ, क्या उनके लिए तुम क्या बचा के रखोगे, दुनिया भर से हिंदू भाग कर आता है, कहां आता है, हिंदुस्तान में आता है, अगर यह यहां भी हमारी भूमी नहीं रही तो भाग कर और कहां जाओगे इसलिए जो कुछ है वो बचा के लखना दुरूरी है और इसलिए डरना ज़रूरी है जो संकट आ रहा है मैंने बोला मुपर चार साल पहले मुपर मास्क लगा कर क्यों रहते इतना डरना ज़रूरी था मरे तो नहीं लगाया होता तो ग्या जिन्दा रहते तुमने बैपश् सोचने लगे तो बोले नहीं हमको समझ डुर शुना दरूर जूर जरूर है इसलिए वोट करना पड़ेगा यह बच्चे अपस में चर्चा करने लगे तो परिणाम जो था ओआ समझ लो एक तरीके से यह हो रहा है और दूसरी जगा वो गाव का जो जो अनाडी हम जिसको मानते हैं गार गरामीर वो भी वक का मतलब समझना चाहता है समझ कर ले रहा है और उसको मदद किरतनकार प्रवचनकारों से हो रही है भाव क्या हम यह मान लें कि महाराष्ट में जो इस समय चल रहा है यह कोई जनीतिक लड़ाई नहीं है यह वैचारिक सांसकर्तिक और सामजिक लड़ाई में तब्दील हो चुकी है बिल्कुल यह अस्तित्व की लड़ाई है देखी एक तरफ हम चुनाओ दकर देखे पॉलिटिकल पार्टिस का तो उसमें उद्धव ठाक रहे हो शरत पवार हो कॉंग्रेस हो बीजेपी हो एकना चिन्दे हो या अजित दादा हो यह पॉलिटिकल पार्टिस उसमें आप प लेकिन आम जनता जो होती है वो पॉलिटिक्स में नहीं होती हम वोटर है हम वोट देते हैं और जिसको चुनकर दिया उससे कुछ काम होना चाहिए एकस्पेक करते हैं लेकिन हम पॉलिटिक्स में नहीं होते हैं तो जो लोग पॉलिटिक्स में है आज किसी को चुनकर लाने के लिए मेहनत कर रहे क्योंकि कर उनको पारश्यद होना है जीला परिश्यद का सदस्य होना है लोकल बोर्ड का सदस्य होना है ऐसे भी है वह एक्चुल पॉलिटिक्स में हम नहीं है तो जो एक्च्वल पॉलिटिक्स में है उनके लिए यह सर्भाइबल की लड़ाई है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन दूसरी तरव अगर हमने गलत पार्टी चुन दी गलत लोगों को सक्ता में ला दिया तो क्या पूरा देश मौला ना चलाएंगे जो वक बोर्ड के सबसे टॉप मोस सदस्य होते है क्योंकि वक बोर्ड का अगर कोई डिसीजन होता है तो उसको कोड तक चैलेंग नहीं कर सकते इसका मतलब संसत को निउट्रलाइज किया गया है कोड जुडिशरी को निउट्रलाइज किया गया बस वक और खुद ही वकिल है खुद ही दावेदार है और खुद ही डिसीजन में करें तो इससे जो डर है जो धोका है जो नुकसान होने बाला है इसके लिए हिंदू बनके सरवाईव करना ये भी महारस्ट की एक अलग लड़ाई हो दो जगा सरवाईवल की लड़ाई चल रही है एक पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में जो पार्टिया है उनके लिए अपनी पार्टि बचाने की लड़ाई चल रही है और आम जंता में हमारे परंपर हमारा धर्म हमारी प्रताये हमारा अस्टित्व dirig में उसका सरवाईवल होना इसकी लड़ाई चल रही है तो दोनों जगा सर्वाइबिल की लड़ाई चल रही है बहुत एहम बातें हैं ये और मुझे लगता है कि मैं इसलिए भी आज जो टिपिकल पॉलिटिकल डिसकसन होता है थोड़ा सा उससे अलग तरह का डिसकसन बावसे कर रहा हूं ताकि हमें ए इस समय की लड़ाई है उसकी सही सही इस्तिति और परिस्तितियों का भी अंदाजा हो जाए और उससे जुड़े हुए फिर तमाम आस्पेक्ट्स होते हैं जिनको समझने में हमें ज्यादा दिक्कत होती नहीं है बहुत कुछ लोगों के लिए कुछ पॉलिटिकल पारिटिय है उनके लिए तो अपनी सीट जितना इंपॉर्टन्ट है लेकिन यह एक बात भूल जाते हैं कि आपकी सीट आपका गड़ आप जरूर जीत पाएंगे लेकिन अगर यह देश सब्विदान के तहत और हिंदू बहुल नहीं रहेगा तो क्या आपका जो गड़ है वो बचे क जब ब्रिटीश हो की या उसके पहले मुगलों की सत्ता आ गई उन्होंने एक-एक को अलग करके एक को सपोर्ट करके दूसरों को विकलांग करके आइस्ते आइस्ते पूरे देश वर अपनी सत्ता जमाई थी तो धोका आज की बात नहीं होती दूर का धोका होता है वो आप नहीं रहागा बेटा नहीं रहेगा तो अगली पीड़ी आएगी कहां से अगली पीड़ी आएगी कहां से तो इसलिए इंसान और जानवर में एक फरक होता है जानवर जो होता है वो आज के लिए खाना मिले इतना ही देखता है कल की उसको परवा नहीं होती कुछ पश के लिए कोई समाल कर रखते जमा करके लगते लेकिन आम जानवर जो होता है हम गाय भैस वगरा घर में पालते कुट्टे बिल्डिया पालते तो वह अपने लिए खाना नहीं जमा करते इंसान करता है क्योंकि इंसान को कुछ दिन security चाहिए तो इसलिए पार्टिया परिवार की पार्टिया अपने लिए देख रही है समाज के लिए नहीं देख रही है देश के लिए नहीं देख रही है राश्ट्र के नहीं देख रही है तो जो राश्ट्र बनता है वो जनता से लोकसंख्या से बनता है तो उस लोकसंख्या को सोचन पड़ेगा कि हमारा क्या रहूल गंदी का परिवार हो या खाकरे का परिवार हो मुलायम का परिवार हो उनकी सत्ता रहे ना रहे वह उनका मामला है हमारे लिए यह देशं हमारा होना चाहिए हमें यहां सुरक्षित जीवन मिलना चाहिए यह हमारे लिए तो उनका गड़वर जीत पाए या ना पाए उससे हमको मतलब नहीं है शरत पवार का भाजा भतीजा या पोता चुनकर आये ना आये उससे मेरा क्या होने वाला है मेरे लिए मेरा परिवार और उसका भविश्य अगर इस धर्म से इस सोसाइटी से इस राष्ट्र से निगड़ी थे तो जीत मेरे राष्ट्र की होनी चाहिए मेरे धर्म की होनी चाहिए ना कि किसी परिवार की होनी चाहिए क्योंकि वो परिवार हमने देखा उद्धाव ठाकरे ने एक दिन में हिंदुत वो ठुकरा लिया क्यों उनको सत्ता चाहिए थी तो यह ऐसे परिवार किसी राष्ट्र को किसी समाज को सुरक्षा नहीं दे सकते ना भविश्य दे सकते उस वक्त आम जनता को आगे आकर अपना भविश्य देखना पड़ता है जोड़ना पड़ता है और यह चुना जार्खंड़ हो या महारस्ट्र में हो इस समाज को आम जनता को अपने भविश्य के लिए वोट करके जीतना है भाव अभी आपने राहुल गांदी का नाम लिया वो तो खेर महाग्यानी है रियाना में तो वो जलेबी की फैक्टरी बनाने की बात कर रहे थे और इस तरह के आईडियाज बहुत विरले लोगों के पास ही होते हैं जैसे राहुल गांदी के पास थे मेरा आकलन ये है के उन्होंने हरियाना में अत्ती सक्रियता इसलिए दिखाई थी के भई दस साल हो गए हैं अब तो भारते जिन्ता पारिटी को जाना ही है और कॉंग्रेस को आना ही है तो स्रेम मुझे मिल जाए के देखो राहुल गांदी तक इतना पसीना बहाया था बहन भाई जो है रोडशोह भी कर रहे थे सभाएं भी कर रहे थे नए-ञाए इन 오ेशन भी कर रहे थे आईडिय भी दे रहे थे कि जलेभी की पेक्टरी बना करके और पिर अमेरिका तक जलेभी कि सप्लाई की जाए लेकिन वहां तो सब लोगों ने पटकी दे दी इधर महराष्ट से खबरे आ रही है कि कुछ खास सक्रियां है नहीं कमी आ रहे हैं या बस रस्म अदाईगी हो रही है राहूल गांदी की तरफ से ऐसा क्यों हो रहा है नहीं पिछले चुनाओं बेवी पाथ साल पहले आप जाएए तो राहूल गांदी सिर्फ चुनाओं में विदान सभा के एक दिन आये थे और वो भी नांदेट डिस्टिक तक्सिमीत था अशोक चवान क की थी जो महाराष्ट्र प्रदेश कंग्रेस के अध्यक्स है और अवर एक मिटिंग की थी दूसरी बार रहूल गांदी महाराष्ट्र में आये भी नहीं थे आज भी वही है उनको चिंता है उनकी बहन चुनकर आएगी कि नहीं तो पूरा टाइम वायनाण को दे रहे है इस इसलिए आपने जो परिवार की बात कहीं तो इसलिए दूसरी दरव देखिया अभी वी जो मुझे पता चला है राश्ठाकरे ने अपना बेटा जहां से चुनाव लड़ रहा है वहां मिटिंग नहीं किये हम जब बोल रहे तो वह अपनी पार्टी के अलग-अलग कर रहे हैं और यह आज भी एक शेत्रिय छोटी सी पार्टी है लेकिन रहुल गंदी देखिया अल इंडिया पार्टी जो बीजेपी को चैलेंज करने वाली पार्टी उसके सबसे उचे नेता सर्वे सर्वा हाई कमांड वह अपनी बहन को बचाने में लगे ना कि कि ना अपने राज्य की परवा है ना अपने पार्टी की परवा है ना ये कि जितनी की उनको जरूरत लगती है बस मेरे खन्नान कु जो है उसकी बल्ले-isiert होने चाहिए और यही क्रक्रेश का नुक्सान होतले गया ถुब अगर हर्ती है तो उसका कारण यह है कि जब आप ए अधर्श पाइदा कर देते हो कि मेरे लिए हूं जैसे में जो ससे बढ साइद बाकि डो ठाकरे से सिख लिए कि कि मेरी भायन में जिम्मेदारी बाकि पार्टी के उम्मीदवार जो है कार्या करता है क्या जिम्मेदारी वह एक दो दिन कई जंक्ड में गए वह बाक्य तो हैं है तो ये तो होता रहेगा करो कि उनके पास कोई ऐडान नहीं एमिज homem जबन नहीं है ऐसे लोग ना अपना कुछ बना सकते है ना अपना भविष्य बना सकते है ना पार्टी का भविष्य बना सकते है अगर कोई अपना भविष्य या अपने पार्टी का भविष्य नहीं बनाता तो जन्ता का आम आदमी का और रज्य का भविष्य क्या बनाएगा और य अगस्ता लोगों को समझ में आ रहे हरी रही हelas में जो हुआ वह ही तो हुआ मैं जिसको अपणा भविष्यर नहीं दिखाई ही दे रहा है कि ना समझ रहा है वह हर्याना का भविष्यर बनाएंगा है मैं तो इसको बहर रथे वही धरकंड में होगा वही हर्यान महाराश्रम में होगा वही दिल्ली में होगा आने वाले हर चुनाओं में वही होते हम देखेंगे पिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप और कई बार हमने देखा है कि रिजल्ट आने से एक दिन पहले पता चलता है किसाब राहुल गांधी तो देश में ही नहीं है विदेश में यात्रा पर निकल चुके हैं और अमित शाह या नरेंदर मोधी के बारे में पता चलता है कि अब से और तीन महिने चार महिने बाद जिन राज्यों में चुनाओं हैं वो उन चुनाओं की तैयारी के लिए उन रज्जों में पहुच चुके हैं, रिजल्ट आता रहेगा, लेकिन दूसरे रज्जों का रुख करते हैं, आखिर में मैं यह जानना चाहूंगा, यह जो सज्जाद नौमानी नाम की शक्सियत है आप लोगों के यहां, पहले तो वो उलेमा कॉंसिल के हैड के तोर पर सामने आए, प्रेस कॉंफरेंस की, और उसके बाद मुस्लिम प्रसनला बोड के परवक्ता के तोर पर आ गए, और उन्हों ने एक फत्वा जारी कर दिया मुसलमानों के लिए, के साब बीजेपी को हराने के लिए, और एमबीए के घटक द लाइनों में, लंबी-लंबी लाइनों में लग करके वोट करें और बीजेपी को और मोदी को हराएं, क्या इन लोगों को जरासा भी पता नहीं है, इतना अनुभाव नहीं है, कि जब आप इस तरह की हरकत करते हैं, तो इसका रिवर्स पॉलराइजेशन भी होता है, और हिं जुदू जो है, वो एकजुट हो जाएंगे, जो थोड़ा बहुत जातियों में विभक्त थे, वो भी ही इकठा हो जाएंगे, क्या इस बात का अंदाजा नहीं इन लोगों को, या इनके पीछे जो भी ब्रेन लगे हुए हैं उनको, दिमाग तो नहीं ऐसा नहीं बोल सकता कम है, लेकिन ये तो ये फितरत है, ये सुभाव है, मुस्लीमों का यही सुभाव है, मैंने आपको यूरोप के फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटन का एक्जामपल दिया, कि शरणार्थी करके आएंगे, और पहर जमाने के बाद दादागिरी शुरू करेंगे, यही तो मुस्लीम की फितरत होती है, सुभाव होता है, मदद मागने आएंगे, लेकिन एक बार अंदर घुज गए, तो पहर जमाएंगे, और आपको बाहर निकालने की कोशिश करेंगे, यह तो होगा, और जब आपको लालच होता है, तो लालच सोचने नहीं देती, सोचने नहीं देती, तो अगर यह चर्चा होगी कि मुस्लिमों के कारण उद्दव ठाकरे जीत गए, शरत पवार जीत गए, तो अब हो कीमत मागने के लिए आ गए, और उद्दव हो या शरत पवार हो या नाना पटोले हो, वो तो क्रेडिट कार्ड है, घिसलो, कैस देने की जरुरत थी, वो घिस आता है ना, तो बिल लेकर लोमा निसाब हाजिर हो गए, कि भाई चलो, लोकसमा चुनाओं में, तुमने क्रेडिट, हमारे क्रेडिट कार्ड पर इतना इतना खर्चा किया है, अब सूच समय, उसका पैसा है, वो वापिस करो, किमत अदा करो, तो ये तो होने वारा है, उनक को लीगल टर्म बताता हूँ, जे, जे, एक बात है कि आप ब्लैंक सपोर्ट दे दो, कि भाई हमको महाविकासागाडी तुको जीताना है, बात अलग थी, लेकिन इनोंने दो सो उनत्तर उम्मीदवारों के बाकाइदा नाम दे दिये, आप एक समझ लो, उसमें से जो पचा 60-70 जीत जाएंगे, तो जीतने वाले के खिलाब हारने वाले ने धर्म के नाम पर वोट मांगे गए, इसके लिए केस कर दी, तो वो जीतने वाले महाविकासागाडी के जो होगे, दो सो उनत्तर में से, उनके लिए तो नोमानी ने प्रोब्लेम घड़ा कर दिया, और उनके खिलाब लड़ने वाले, जो भी कोई BJP एकना छिंदे के उम्मीदवार है, उसके हाथ में हतियार दे दिया, तो नोमानी महाविकासागाडी को मदद कर रहे, या महायूती को मदद कर रहे, इस पर सोचिया, उनको संकट में डाल दिया है, उन्होंने भले इनका वोट मांग है, मदद मांगिये, यह पता नहीं है, लेकिन उसका नाम अपनिया लिस्ट में डाल कर, उस उम्मीदवार को नोमानी ने संकट में डाल लिया, तो समझता सब कुछ है, लेकिन लालत सोच यह नहीं देती, लालत सोचने नहीं देती, ओने वाला नुकसन होगा, यदिने एक बात समझ दो कि 23 तारीक को हम एक अंडर करण की बात सब चानेल पर सब मीडिया में सुनने वाले हैं जो अंडर करण गाव-गाव में मैंने देखकर आया है यह इनको आज भी मालूम नहीं है दिखते हैं क्या होता बहुत दो हजार उन्नीस सो उन्तीस में जिन्ना ने चोदे मांगे रख दी थी और अब इन लोगों ने सत्रे मांगे रखी हैं और ये अब तो लगबग मीडिया के हर अंग में ये आ चुका है उसका तुलनात्मक अध्यन भी हो गया है और ये भी जानकारी दी गई है किसाब कहां से शुरू हो गया जी जी तो ये चोदे मांगे जिन्ना की और सत्रे मांगे इनकी के साब वक्ष विलका आप विरोध करिए नौकरियों और सिक्षकों में सिक्षा में मुस्लिमों के लिए दस परतिशत आरक्षन तै करिए और महराष्ट के अड़तालीस जिलों में मस् की गई जमीन का सर्विक्षन कराया जाए महराष्ट वक्ष वोड के विकास के लिए एक हजार करोड रुपया दिया जाए यानि सीधे सीधे ब्राइब मांग रहे हैं और जो दो हजार बारा से चोबिस तक धंगों के सिलसले में कैद हैं उन मुस्लिमों को रिहा किया जाए यानि दंगाईयों को रिहा किया जाए मुलाना सलमान अजहरी को जेल से रिहा किया जाए इस तरह की इनकी कुल मिलाकर के सत्रा मांगे हैं तो ये ये जो है ये सारी चीजें क्या श्टो करती हैं साथ ये मांगे बिखा रही है कि तुम सिधे सिधे मुस्लिमों के गुलाम ब पंजब और इससे भी बड़ा पोलराइजेशन कंसोलेडेशन हिंदूत्व का हो जाएगा उनको भी पता है यह दिखिए वह चुधार्ना जो बील है वह पार्लमेंट में लाकर जेपीसी में भेजने की सबसे बड़ी पॉलिक्स तो यही थी इस पर ही चर्चा होने चाहिए इ लेकिन चर्चा अगर नहीं होती तो प्राब्लेम हो जाता है इसलिए अमिच्छा ने बील तो लाया लेकिन जेपीसी में डाल दिया तो जितनी चर्चा होगी उतना हिंदू कंसोलेशन होते जाएगा और उसको मुस्लिम मौला नहीं उसको खाट डालेंगे उसमें घी डाले आग में यह तो अमिच्छा जानते हैं ना अमिच्छा तो चानक के है वो तो जानते हैं कि हम हिंदूों को जगाने के लिए चितनी मुस्लिमों के मदद लेंगे उतना फास्त हिंदू जागरन हो जाएगा तो नोमानी साब और क्या कर रहें मुझे तो अभी भी अजीब नोमानी। वीजये डी में अरेशेस काम नहीं कर सकती हिंदू जागरन की वहो तो मुस्लिम और ना कर सकते। तो नुमानी ने एक तरीके से बड़ी मदद किये जर्कंड और महाराष्ट्रे में ऐसर में मान को और सबताहा के भीतर दो प्रेस कॉंफियंस बैक टू बैक भाव बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए और महत्वपोर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के लिए थैंक्यू सो मच दर्शकों को जरूर महाराष्ट में क्या घट रहा है जमीन पर क्या चल रहा है उसके बारे में बहु ने जो बताया है उससे जहनकारी मिल गए होगी